कूदे जो पीएससी में होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का evs की इस कक्षा में स्वागत है। आज जो हमारा टॉपिक है वो जल पर होगा, वाटर पे होगा। अगर हम जल के अस्तित्व की बात करें तो आप सभी इससे परिचित हैं, ऐसा कोई नहीं है जो जल के बारे में नहीं जानता हो। भले ही हम इसके रासायनिक रूप के बारे में नहीं जानते हैं, किंतु अगर हम बेसिक जो हमारा सामान्य जीवन होता है उसके आधार पर हम सभी जल के बारे में जानते हैं कि जल एक ऐसा पदार्थ है या प्रकृति का एक ऐसा संसाधन है कि इसके बिना हम किसी चीज़ की कल्पना ही नहीं कर सकते। जल के बिना जीवन ही रुक जाएगा, ये सभी चीज़ से हम वाकिफ हैं। समझेंगे कि हमारा जल क्या है, इसका अस्तित्व क्या है और अगर ये नहीं होगा तो हम सबका क्या होगा, सारी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी प्रॉपर्टीज से गुण अक्सर देखने को मिलते हैं, इसके रासायनिक गुण से देख सवाल देखने को मिलता है, इसका जो अवस्था होता है, जो अवस्थाएं होती है वो सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके कुछ जनरल इंफॉर्मेशन के साथ। अगर हम जल की बात करें तो जल या पानी एक आम रासायनिक पदार्थ है जो किससे मिलकर बना है। अगर हम जल के फॉर्मूला की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि जल जिसका फॉर्मूला क्या है, जिसका फॉर्मूला एच टू ओ है, मतलब ये दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन से मिलकर बना हुआ है। यहाँ देखेंगे जिसका अणु दो हाइड्रोजन परमाणु और एक ऑक्सीजन परमाणु से बना हुआ है। आप सभी को पता होगा कि पदार्थ की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो परमाणु के रूप में होती है, जिसे तोड़ा नहीं जा सकता। ये सबसे सूक्ष्मतम इकाई होती है, कौन? आपका परमाणु। तो इसके रासायनिक सूत्र की हम बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र एच टू ओ होता है, जिसे हम वाटर कहते हैं। अभी जो एग्जाम का लेवल है वो बढ़ चुका है, वो फॉर्मूला से ना पूछकर फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज से सवाल करता है।
तो इनका रासायनिक सूत्र H2O है। यह सारे प्राणियों के जीवन का क्या होता है, आधार होता है। अगर मिट्टी नहीं, अगर हवा नहीं और अग्नि नहीं, तो ये इनके बिना हम क्या होते हैं, अधूरे रहते हैं। लेकिन अगर जल नहीं तो हमारा अस्तित्व भी नहीं। तो जल इतना ज्यादा हमारे लिए मायने रखता है, इसीलिए कहा जाता है कि जल ही जीवन है। सिर्फ कहने के लिए जल जीवन नहीं होता है, वास्तव में जल ही हमारा जीवन होता है। क्योंकि अगर केवल हम अभी यहाँ पर जल की बात करें, लेकिन अगर हम बाकी प्राकृतिक सोर्स की बात करें, रिसोर्स की बात करें या संसाधन की हम बात करें, तो हम सभी क्या है, इन पर निर्भर हैं। लेकिन ना ये सभी आपस में कनेक्टेड है, चाहे वो वायु हो, जल हो, अग्नि हो, जैसा भी हो, ये सभी चीजें क्या है, आपस में कनेक्टेड हैं। और जब ये आपस में कनेक्टेड हैं तब तक हम इनसे कनेक्टेड हैं। तो इनके बिना तो हम अपने लाइफ की बिल्कुल कल्पना नहीं कर सकते, इमेजिन, इमेजिन, इमेजिनेशन नहीं कर सकते। सामान्य रूप से जल शब्द का प्रयोग द्रव अवस्था के लिए उपयोग में लाया जाता है। अब याद रखिएगा, जहां पर जल की बात की जाती है तो हम लोग क्या इमेजिन करते हैं कि हाँ ये क्या होगा, कोई तरल पदार्थ होगा। हम पानी इमेजिन करते हैं किसकी, इस तरह का कोई तरल पदार्थ है जिसे हम पीने में करते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जल एक ऐसा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। ये ठोस अवस्था में भी, द्रव अवस्था में और गैसीय अवस्था में भी पाया जाता है। जब हम पदार्थ की अवस्था देख रहे थे तो इसमें हमने पदार्थ की अवस्थाओं को, चीजों की जो अवस्थाएं होती है, ये सारी चीजों को हम देख चुके थे। तो आगे बढ़ेंगे। सामान्य रूप से जल शब्द का प्रयोग द्रव अवस्था के लिए उपयोग में लाया जाता है, किंतु ठोस अवस्था और गैसीय अवस्था में भी ये पाया जाता है। कुल मिला के जो जल होता है, जो वाटर होता है, वो तीन अवस्थाओं में पाया जाता है। कौन कौन सी? तो सबसे पहले ये हम जानते हैं जो द्रव, दूसरा आपका ठोस और तीसरा आपका गैस। अब कैसे? द्रव जिसे हम पीने के लिए, जैसे आप पानी देखते हैं, ठीक है, जैसे आप पिघली अवस्था में पाते हैं, जैसे हम कह सकते हैं कि घरों में जो नल से पानी आता है, झरना, तालाब, नदी, ये सब क्या होते हैं आपके द्रव अवस्था में होते हैं। लेकिन अगर आप कोई बर्फ का टुकड़ा देखोगे तो बर्फ का जो टुकड़ा होता है वो जल का कौन सा अवस्था होता है, ठोस अवस्था होता है। वहीं पर अगर हम गैस की बात करें तो ये भाप के रूप में अगर पानी को एक टेम्परेचर में, एक हाई टेम्परेचर में उबाला जाए तो ये क्या होता है, वाष्प बनने लगता है, जिसे हम क्या कहते हैं, गैस कहते हैं। गैस के रूप में उड़ने लगता है। तो ये क्या हो गई, जल की तीनों अवस्थाएं हो गई। आगे बढ़ेंगे। जल का स्वरूप यहाँ तक ही सीमित नहीं है, बल्कि ये क्या है, विशाल है। मतलब अगर हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी में सबसे ज्यादा किसकी मात्रा है, जल की ही मात्रा पाई जाती है।
इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर, अब पानी के महत्व की हम बात करें तो क्या होगा, ये तो हो गया जनरल इंफॉर्मेशन कि पानी ये है, पानी ऐसा होता है, लेकिन अगर हम इसके महत्व की बात करें, ऐसे ही हम इसे जल ही जीवन नहीं कहे हैं, क्यों हम इसे जीवन कहते हैं, आज हम इस चीज को समझेंगे। सबसे पहले जल के महत्व की अगर हम बात करें तो ये कहना बिल्कुल अतिशयोक्ति नहीं होगा कि बिना जल के हमारा कोई अस्तित्व नहीं है। ठीक है, हमने पढ़ लिया कि जल के बिना हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, पर इसके क्या-क्या कारण है ये भी हम देखते चलेंगे। जल है तो हमारा जीवन है, जल नहीं तो हमारा जीवन नहीं। जल पृथ्वी के समस्त जीव के लिए सबसे महत्वपूर्ण संसाधनों में से एक है। एक बार हम आप जो हम लोग हैं क्या करते हैं, थोड़ी दिन के लिए या कुछ दिन के लिए हम एक बार मिट्टी के बिना रह लेंगे, अग्नि के बिना रह लेंगे, क्योंकि उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी ये सब चीजें होंगी। हाँ, लेकिन हम ज्यादा दिन तक नहीं रह सकते क्योंकि ये सभी आपस में क्या बनाते हैं, चैन बनाते हैं, तो सभी एक दूसरे से कनेक्टेड है, एक दूसरे पर निर्भर है। लेकिन जल के बिना हम नहीं रह सकते, ये बिल्कुल सच है, क्योंकि जल का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आपको प्यास लग रहा है तो आप चाय या कॉफी पी के अपनी प्यास बुझा लेंगे, तो इसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है। इसीलिए हम इसके अगर अस्तित्व को कहें कि इसके बिना हमारा अस्तित्व नहीं है तो इसमें कोई अतिशयोक्ति वाली बात नहीं होगी। पौधों से लेकर समस्त जंतुओं के लिए जल क्या है, वरदान है, हमारे लिए अमृत है। लेकिन पानी के बिना हमारा अस्तित्व अधूरा क्यों है, ये सभी चीजों को जानने के लिए हम कारण को समझेंगे। इसका कारण यह है कि पानी में कई अनूठी विशेषताएं होती हैं या पाई जाती हैं जो इसे एक अत्यंत मूल्यवान संसाधन बनाती है, एक महत्वपूर्ण या मूल्यवान संसाधन बनाती है। क्यों बनाती है, इसके क्या-क्या कारण हैं, हम पॉइंट टू पॉइंट समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि पानी के गुणों को हम निम्न बिंदुओं के आधार पर समझेंगे। सबसे पहला गुण, वैज्ञानिकों का मानना है कि जीवन की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, जल के द्वारा ही हुई है। तो माना जाता है, अगर हम इसकी बात करें, यहाँ पास लिखा हुआ है वैज्ञानिकों का मानना है कि जीवन की उत्पत्ति जल से हुई, तो माना जाता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति के एक अरब साल बाद क्या हुआ, वहां पर क्योंकि पूरी पृथ्वी में जल ही जल था, तो ऐसे कुछ रासायनिक प्रक्रिया हुआ जिससे क्या हुआ, किसी सूक्ष्म जीव का निर्माण हुआ, वहीं से जीव का अस्तित्व प्रारंभ हुआ। मतलब जीव का अस्तित्व कहाँ से प्रारंभ हुआ, जल से ही प्रारंभ हुआ। और माना जाता है कि रासायनिक संयोग आपके कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का, जिससे एकदम सूक्ष्म जीव बने। माना जाता है कि उस समय आप लोगों ने पढ़ा होगा कि वो एक कोशिकी थे, मतलब वो एक कोशा से बने हुए थे। तो वैसे तो ये जीवन की उत्पत्ति की बात हो गई, यहाँ से एग्जाम नहीं बनेंगे, आपके क्वेश्चन नहीं बनेंगे, वो हम अगले उसमें देखेंगे। अभी जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि माना जाता है कि जीवन की उत्पत्ति जल के द्वारा हुई। क्यों? क्योंकि जब हमारा पृथ्वी बन गया तो उसके एक अरब साल बाद क्या हुआ, हमारा जीवन का उत्पत्ति हुआ एक सूक्ष्म जीव के रूप में, जब रासायनिक संयोग हुआ।
आगे बढ़ेंगे। जल शरीर के तापमान को बनाए रखता है निश्चित रूप से, इसीलिए हमें ज्यादा पानी पीने की सलाह दी जाती है और ये हमारे लिए अमृत के समान होता है। साथ ही अनुपयोगी विषैले अवयवों को शरीर से बाहर निकालने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो जल के बिना ना हम किसी पौधे के अस्तित्व की कल्पना कर सकते हैं, ना तो अपनी कल्पना कर सकते हैं। शरीर में जल कितना प्रतिशत तक पाया जाता है? तो सत्तर प्रतिशत हमारा जो शरीर है उसमें केवल सत्तर प्रतिशत क्या होता है आपका जल होता है। तो ये किसकी बात हो गई? इसीलिए कहा जाता है ये वो बिंदुएं हो गई जिसके कारण हम इसे जीवन कहते हैं, जिसे हम जल ही जीवन कहते हैं। तो ये कुछ बिंदु है। आगे बढ़ेंगे। जल एक ऐसा अवयव है जो पृथ्वी में छिपे हुए तत्वों को क्या करता है, बाहर ला देता है। धरती के अंदर आप जितने मिनरल्स, जितने खनिज पदार्थ देखते हैं ना, तो इसके अंदर इतना ताकत होता है कि ये उन्हें भी बाहर ला देता है। साथ ही विश्व में जल एक ऐसा पदार्थ है, ध्यान दीजिएगा, विश्व में जल एक ऐसा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं जैसे ठोस, द्रव, गैस में पाया जाता है। साथ ही ठोस अवस्था में हिमखंडों में पाया जाता है। अगर हम ठोस अवस्था की बात करें तो ये हिमखंडों में पाया जाता है, बर्फ के पहाड़ों में पाया जाता है। द्रव अवस्था में ये झरनों, तालाबों और नदियों, कुओं में पाया जाता है। साथ ही गैस अवस्था में ये भाप के रूप में हमें मिलता है। तो ये किसकी बात हो गई? ये गैस की तीनों अवस्थाओं की बात हो गई कि ये कहाँ-कहाँ हमें देखने को मिलेगा। जल में औषधि गुण भी विद्वान होते हैं। याद रखिएगा, डॉक्टर्स हमेशा सलाह देते हैं किसकी? अधिक से अधिक पानी पीने की। साथ ही आप देखिएगा जब आप बहुत ज्यादा थकान और तनाव महसूस करते हैं लेकिन और स्ट्रेस फील करते हैं, जैसा कि इंटरव्यू में बताया जाता है, तो उस समय आपको क्या सलाह दिया जाता है कि आप थोड़ा पानी लीजिए। और निश्चित रूप से जब हम पानी पीते हैं तो हमें तुरंत एनर्जी मिलती ही मिलती है। आप कभी बोलते बोलते थक जाएं या किसी काम से थक जाएं, अगर आप एक गिलास पानी पीते हैं तो आपको तुरंत एनर्जी मिलती है। तो ये क्या होता है, इसमें कई ऐसे औषधि गुण भी विद्यमान होते हैं। जल का पर्याप्त मात्रा में सेवन करने से मानसिक शारीरिक थकान, तनाव से मुक्ति मिलती है, जैसा कि अभी हमने बात किया। शुद्ध जल क्या होता है? रंगहीन होता है, गंधहीन होता है। आप लोग देखिएगा जो प्योर वाटर होता है उसमें किसी भी प्रकार का कोई कलर नहीं होता है, ना ही कोई स्मेल होता है। वो प्योर वाटर का क्या है, पहचान है। जल मीठा होता है, स्वाद में क्या होता है, जल मीठा होता है। खारा कब होता है? जब उसमें नमक मिला हो, जैसे समुद्र, समुद्र का पानी क्या होता है, खारा होता है, उसमें आयोडीन मिला हुआ होता है। जल में लवण, नमक की मात्रा बढ़ने पर जल नमकीन हो जाता है, उदाहरण के लिए समुद्र।
रंगीन लवणों की उपस्थिति के कारण जल रंगीन हो जाता है। जल भी ना एक ऐसा पदार्थ है पृथ्वी पर कि आप उसको जैसा बनाना चाहोगे वो वैसा आपके लिए बन जाएगा। तो जल इतना ज्यादा क्या होता है, शक्तिशाली होता है। कुछ पदार्थों की गंध के कारण पानी में भी गंध आने लगती है। अगर पानी में किसी तरह का स्मेल आ रहा है ना, तो वो पानी के कारण नहीं बल्कि कोई अन्य तत्व उस पे जाकर क्या हो गए हैं, मिल गए हैं, घुल गए हैं। यही कारण है कि उसमें कभी-कभी अजीब तरह का हमें स्मेल देखने को भी मिलता है। जल में अधिकतर पदार्थ घुलनशील होते हैं, इसी कारण जल को महान विलायक कहा जाता है। सवाल बनता है कि बताइए महान विलायक किसे कहा जाता है, तो महान विलायक जल को कहा जाता है। वहां पर आपको ना ऐसे H2O, वहां पर ऐसे सिंपल नाम नहीं देता, H2O दे दिया आपको, H2SO4 दे दिया या NO2 दे दिया या आपको CO2 दे दिया, तो ऐसे में ना कोई भी कंफ्यूज होता है। तो यहाँ पर महान विलायक किसे कहा गया है, H2O को कहा गया है। तो ऐसे समझते चलेंगे, ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ पास किसकी, अब चूंकि हम जल की बात कर रहे हैं तो निश्चित रूप से समुद्र भी हम देखेंगे, क्योंकि समुद्र में भी क्या होता है, जल होता है, और अधिकांश जीव जंतुएं क्या होते हैं, यहाँ निवास करते हैं। देखेंगे पृथ्वी की जैव विविधता के 80% से अधिक हिस्सा समुद्र में ही रहता है। अब देखिए आपका ये पृथ्वी है जिसमें 100% में केवल 80% जो जीव होते हैं, 80% जीव वो कहाँ निवास करते हैं, वो पृथ्वी में ही, अ, समुद्र में ही क्या करते हैं, निवास करते हैं। सोचिए 80% जैव विविधता। साथ ही समुद्र वायुमंडल में आधे से अधिक ऑक्सीजन के उत्पादन के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होता है। सबसे ज्यादा जिम्मेदार कौन होता है, समुद्र होता है। किसके निर्माण में, ऑक्सीजन के निर्माण में। दुनिया भर में एक अरब से अधिक लोगों के लिए प्रोटीन का प्राथमिक स्रोत भी समुद्र है। क्यों? क्योंकि समुद्र में आप देखते होंगे विभिन्न प्रकार के जीव पाए जाते हैं जिनका उपयोग भोजन के रूप में किया जाता है, चाहे वो ऑक्टोपस हो, चाहे वो विभिन्न प्रकार की मछलियां हो, चाहे वो आ, क्या एक आता है केकड़ा टाइप से, उसको क्या बोलते हैं वो, और ऐसे कई ऐसी चीजें हैं जिसको हम सोच भी नहीं सकते। इतने सारे जीव इसमें क्या करते हैं, निवास करते हैं। तो ये सभी क्या है, भोजन का स्रोत है। तो इसीलिए इसमें क्या होता है, इसमें दुनिया भर में एक से एक अरब से अधिक लोगों के लिए क्या होता है, प्रोटीन का प्राथमिक स्रोत होता है। झींगा मछली वगैरह ये सब किसमें होते हैं, इसी में होते हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीजें होती हैं जहां हम देखते हैं। अब ये देखिए, ये किसका इमेज है, ये एक समुद्र का ही इमेज है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, ये वही जीवधारी है जो अलग-अलग प्रकार से यहाँ निवास करते हैं। ये जो आप बहुत घना देख रहे हो ना, ये सभी क्या है, छोटी-छोटी मछलियां हैं। ये कुछ बड़ी मछलियां हैं। मछलियों के भी अपने बहुत सारे प्रकार हैं जिसको हम सोच भी नहीं सकते, कई कई हजार, जिसको हम शायद अपने दिमाग में नहीं बैठा सकते, और बड़े प्यारे प्यारे होते हैं ये लोग। तो ये क्या होते हैं, प्रोटीन के बहुत ज्यादा स्रोत होते हैं। अब देखिए इस इनमें इनमें सात लाख से अधिक प्रजातियों का घर है। किसमें? समुद्र में। सोचिए, सात लाख से भी अधिक प्रजातियों का घर है, जिनमें से कई अभी तक खोजे भी नहीं गए हैं। हम लोग जहां तक खोजे वो सात लाख से अधिक हैं और उसमें से कई ऐसे हैं जिनको हम खोजे नहीं है। तो आप यहाँ बस किसकी बात हो रही है? यहाँ पर जल की बात हो रही है। और ये जल किस रूप में है? अभी समुद्र के रूप में है। तो आप लोग कल्पना कर सकते हैं कि जल के बिना हम कैसे अधूरे नहीं हो सकते हैं। इसलिए कहा जाता है कि जल के बिना हमारा अस्तित्व भी अधूरा है। आगे बढ़ेंगे। अगर हम बात करें तो समुद्र जल पोतों, खोए हुए शहरों और प्राचीन कलाकृतियों से भरा पड़ा है। समुद्र की बात कर रहे हैं, आप पढ़ते होंगे ना बरमूडा ट्रायंगल, आप लोगों ने सुना होगा बरमूडा ट्रायंगल। तो बरमूडा ट्रायंगल ऐसा है जिस जिसमें ना आप समुद्र के बीचों बीच रहता है। आज तक अगर वहां से जो भी जहाज या कोई भी चीज गुजरा है वो उसमें चला गया है और उसके बाद वो कहाँ गया है आज तक नहीं पता चला। अभी माना जा रहा है कि हाँ इसके बारे में रिसर्च हो चुका है, साथ ही इसकी गहराई का भी अनुमान नहीं लगाया जा पा रहा था। मतलब अगर उस एरिया से, जैसे ये आपका क्या है पूरा समुद्र है, ठीक है, ये पूरा एरिया समुद्र है और ये अगर बरमूडा ट्रायंगल है, यहाँ के आसपास अगर कोई जहाज आ रहा है और इसमें आ गया तो ये क्या होगा, उसे खींच लेगा। तो इसी की बात कर रहे हैं कि समुद्र तल जलपोतों, खोए हुए शहरों और प्राचीन कलाकृतियों से भरा हुआ है। टाइटैनिक जहाज आप लोगों ने सुना होगा, टाइटैनिक जहाज भी क्या था, समुद्र के अंदर चला गया था। तो ऐसे कई जहाज हैं, ऐसे जाने कई मूर्तियां होंगी, ऐसे कई जगह होंगी जो और शहर होंगे जो इसमें क्या है, समुद्र में बह चुके हैं, डूब चुके हैं, जो शायद हमें पता ना हो। हो सकता है कि हम पृथ्वी पर अभी अभी आए, हमें तो नहीं पता कि यहाँ क्या हुआ है। तो ये सब किसकी बात हो रही है, जल की बात हो रही है। तो ये है क्या, जल का अस्तित्व। देखिए, समुद्र में तेल, गैस और खनिज जैसे महत्वपूर्ण संसाधन उपलब्ध है। जल का विशाल रूप किसमें देखने को मिल रहा है हमें? जल का विशाल रूप हमें समुद्र में देखने को मिल रहा है। तो इसी की बात हो रही है। तो समुद्र में तेल, गैस और खनिज जैसे महत्वपूर्ण संसाधन उपलब्ध हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि खनिज हो, तेल हो या आपके गैस हो, ये सभी क्या है, हमारे लिए बहुत ज्यादा उपयोगी हैं। तो इतने महत्वपूर्ण संसाधन किसमें है, हमारे समुद्र के अंदर है। वैज्ञानिकों के अनुसार, ये सब कौन वैज्ञानिक हैं जो लगातार रिसर्च करते आ रहे हैं, इन्होंने रिसर्च किया है। तो इनके अनुसार धरती पर जीवन की उत्पत्ति सबसे पहले महासागर से ही हुई थी। याद रखिएगा, अभी हमने समझा था कि यहाँ से हुई है, तो याद रखिएगा हमने पढ़ा था ना कि जल में हुई है। तो वैज्ञानिकों का मानना है कि जल में ही क्या हुई है, जीवन की सबसे पहले उत्पत्ति हुई है, ये माना जाता है, ना मिट्टी में, ना अग्नि में, ना किसी और चीज में। अगला है आपका डेड सी। ये क्या है आपका, डेड सी। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम मृत सागर कहते हैं। क्यों कहते हैं मृत सागर?
मृत सागर इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ लोग मर जाते हैं, ऐसा हम बचपन में सोचा करते थे। इसे मृत सागर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें इंसान तैरता रहता है, इसमें नमक की मात्रा बहुत ज्यादा अत्यधिक होती है और ये जो होता है बहुत ज्यादा खारा होता है, नमकीन होता है, इसीलिए इसे मृत सागर कहा जाता है। CTET का एग्जाम में अक्सर ये देखने को मिलते हैं और कई जगह देखने को मिलता है। आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हैं, अगर वहां पर evs का टॉपिक है तो यहाँ देखने को मिलेगा। मैं एक अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। मेरी एक फ्रेंड थी, मृत सागर के बारे में नहीं जानती थी और एग्जाम में पूछा गया था कि मृत सागर क्या है, तो वो एक दिया था ऑप्शन कि जहाँ लोग आ, मरे पाए जाते हैं, तो उसने <laughs> आंसर को टिक किया था जहाँ लोग मरे पाए जाते हैं, मरे हुए पाए जाते हैं। तो मुझे खूब उस टाइम मतलब मुझे हंसी आ रही थी कि कुछ भी, तो ये उस, उसकी भी गलती नहीं है, निश्चित रूप से मृत सागर, मृत मतलब मरा हुआ, तो उसी के हिसाब से वो लॉजिक लगाई। तो मृत सागर नाम पे नहीं जाना है। मृत सागर का मतलब ये है कि ये बहुत ज्यादा खारा होता है, बहुत ज्यादा नमकीन पानी होता है और इस पे आप तैरते रहते हैं, बहुत ज्यादा क्या होते हैं आप इस पर तैरते रहते हैं। आगे बढ़ेंगे और चीजों को देखते चलेंगे। हाँ, यहाँ से एक चीज मैंने रिपीट किया कि मृत सागर से निश्चित रूप से सवाल देखने को मिलता ही है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। और ये मृत सागर कहाँ है, तो माना जाता है कि ये इजराइल में है और फिलिस्तीन के बीच में है, दोनों के लिए लगभग बीच में है। ठीक है, पृथ्वी पर सबसे अधिक खारे जल निकाय के रूप में जाना जाता है, याद रखिएगा। विश्व का ऐसा कौन सा जल है जहां पर सबसे ज्यादा खारा पानी पाया जाता है, तो वो है मृत सागर, यहाँ सबसे ज्यादा खारा पानी पाया जाता है। जल में अधिक मात्रा में मौजूद नमक की वजह से, अब यहाँ पर नमक आ गया जिसे हम क्या कहते हैं, सोडियम क्लोराइड कहते हैं। सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या है, NaCl है। तो ये भी देखते चलेंगे, बेसिक चीजें हैं। तो नमक की वजह से इसका घनत्व क्या है, बहुत अधिक है। मृत सागर का पानी सबसे ज्यादा खारा और सबसे ज्यादा भारी है। मृत सागर समुद्र तल से 440 मीटर नीचे व दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहे जाने वाला सागर है। याद रखिएगा, यहाँ से भी सवाल बनते हैं, इसीलिए ध्यान दीजिएगा। इसे खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये समुद्र तल से 440 मीटर नीचे है और दुनिया का सबसे निचला बिंदु इसे कहा जाता है। किसे? मृत सागर को। अब चलिए, ये तो हमने इसके पहले क्या देखा, इसके पहले हमने समझा कि जल क्या है, जल के गुण क्या हैं, साथ ही जल का इंपॉर्टेंस क्या है और इसके बेसिक इंफॉर्मेशन को समझा, साथ ही जल को जीवन क्यों कहा जाता है, उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, ये हम देखें। आपके जल प्रदूषण, वाटर पोल्यूशन से भी सवाल अक्सर देखने को एग्जाम में मिलते हैं। क्या होता है जल प्रदूषण? आप बचपन में अक्सर पढ़ा करते थे कि जब क्या किया जाता है, नदी तालाबों में गंदा पानी मिला दिया जाता है तो जल क्या हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। अगर एक आ, कह सकते हैं हम लोग बेसिक इंफॉर्मेशन की बात करें या परिभाषा की बात करें तो जल क्या है या जल प्रदूषण क्या है, तो जल का अपना वास्तविक रूप खोना या अपना वास्तविक अस्तित्व खोना ही आपका क्या कहलाता है, जल प्रदूषण कहलाता है। क्यों? जैसे मान के चलिए कोई प्योर वाटर है, प्योर वाटर में हम क्या कर रहे हैं, दुनिया भर की जो गंदगी है उसे हम मिला दे रहे हैं, तो जल क्या हो जा रहा है, प्रदूषित हो जा रहा है। क्या वो अब हमारे किसी काम का है, क्या वो पीने योग्य है? तो इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, जल प्रदूषण कहते हैं। क्यों कहते हैं जल प्रदूषण, समझेंगे, और क्या कारण है जल प्रदूषण के, ध्यान दीजिएगा। अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें जल के प्रदूषण की या वाटर पोल्यूशन की, तो जल का अपना वास्तविक अस्तित्व खोना ही जल प्रदूषण कहलाता है। सामान्य शब्दों में कहा जाए तो जब जल में अवांछित और हानिकारक पदार्थ मिल जाते हैं तो ये जल को अशुद्ध कर देते हैं, जिससे जल अपना शुद्धता खोने लगता है और ये प्रदूषित हो जाते हैं, इसीलिए हम इसे जल का प्रदूषण कहते हैं। साथ ही ये प्रदूषित जल जीव जंतुओं के लिए उपयोगी नहीं रहते हैं। अब जैसे यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि हानिकारक तत्वों को मिला दिया जा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर समझेंगे, जैसे आप क्या कर रहे हैं, घर पर ही ले लीजिए, अगर आप किसी तालाब में नहा रहे हैं तो साबुन क्या हो रहा है, उस पानी में जा रहा है। आप कपड़ा धुल रहे हैं तो वो पूरा झाग क्या हो रहा है, पानी में जा रहा है। आप किसी जानवर को नहला रहे हैं तो उसकी पूरी गंदगी उसमें जा रही है। साथ ही क्या कहते हैं, आपके फैक्ट्री से निकलने वाला, कारखानों से निकलने वाला गंदा पानी भी क्या किया जाता है, डायरेक्ट इसमें बहा दिया जाता है। और भी बहुत सारी जो गंदगी होती है उसमें बहा दिया जाता है। मूर्तियों का जो विसर्जन होता है, क्योंकि मूर्तियां जो होती हैं वो प्लास्टर ऑफ पेरिस और बहुत सारे उसमें कलर्स होते हैं। मिट्टी तक तो ठीक है, लेकिन मिट्टी में भी क्या कर दिया जा रहा है, कलर कर दिया जा रहा है, तो वो जल को क्या कर दे रहे हैं, बर्बाद कर दे रहे हैं। इतना ही नहीं, हमारा तो कोई दिक्कत नहीं है, हम जमीन पर रह रहे हैं, लेकिन जो पानी में रहते हैं जो जीव, उनके लिए क्या हो जाता है, जीना दुर्भर हो जाता है, प्रजनन प्रक्रिया रुक जाती है, वो जो श्वास लेते हैं उसमें दिक्कतें आने लगती है। तो ये क्या होता है, ये जीवन को बहुत ज्यादा दुर्भर बना देता है जल का प्रदूषण। अगर जल वरदान है तो जल अभिशाप भी होगा, क्योंकि जल जब तक जल है तब तक वो वरदान है, लेकिन जब जल प्रदूषित हो जाए तो वो हमारे लिए अभिशाप भी बन जाएगा। जल प्रदूषण के लिए बहुत सारे कारक उत्तरदायी हैं जो निम्नलिखित हैं। ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जो जल के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं, इन सभी को हम समझेंगे। सबसे पहला, घर से निकले अपशिष्ट पदार्थ, क्योंकि घर जो जल का प्रदूषण होता है ना वो घर से ही प्रारंभ होता है। कैसे? घर से निकले अपशिष्ट पदार्थ व मल मूत्र आदि को जल स्रोतों से मिलाना या जल स्रोतों में मिलाना। होता क्या है कि आ, मान के चलते हैं हम कि पहले क्या होता था, शौचालय नहीं हुआ करता था, तो लोग शौच की जो प्रक्रिया करते थे वो वहीं तला, नदी तालाबों में करते थे, तो उसके कारण भी क्या होता था, जल प्रदूषित होता था। पहले खाने की समस्या होती थी, नहाने की समस्या होती थी, बर्तन धुल रहे हैं तो उसी नदी तालाब में धुल रहे हैं, नहा रहे हैं तो वहां पर भी वैसे ही कर रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है, जल प्रदूषित हो रहा है। तो इसमें घर भी सबसे बड़ा क्या है, कारण है। दूसरा, प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी मूर्तियां, साथ ही मूर्ति में प्रयोग होने वाले रंगों में कई रासायनिक तत्व होते हैं जिनको नदी तालाबों आदि में बहा दिया जाता है और इसके कारण भी जल क्या हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। कारखानों से निकलने वाला रासायनिक कारक कभी-कभी या कचरा कभी-कभी नदियों और झीलों में सीधे जमीन में फेंक दिया जाता है, बहा दिया जाता है। अब अभी तो जागरूकता के कारण थोड़ा ये चीजें कम हो गई है, लेकिन इतना भी कम नहीं हुआ है कि हम इसकी तारीफ की जाए। ठीक है, पहले ये होता था कि चीजें दूसरे माध्यम में होती थी, लेकिन अब चीजें क्या हो रही, दूसरे माध्यम में हो रही है, लेकिन अभी भी कचरा होता है। औद्योगिक अपशिष्ट जैसे कारखानों से निकलने वाला कचरा, रसायन एवं गर पा, गर्म पानी आदि के कारण भी जल प्रदूषित होता है, जिसे सीधा पानी में बहा दिया जाता है। जल स्रोतों में मृत जीव जंतुओं के अवशेषों के मिलने से जल पीने योग्य नहीं रह जाता। इसके अतिरिक्त यह कई प्रकार की बीमारियों को भी न्योता देता है। खेतों में रासायनिक उर्वरकों अत्यधिक प्रयोग नदियों और तालाबों के जल को प्रदूषित करता है। हम क्या करते हैं, खेत से भी तो पानी, मिट्टी बहते हुए आता है, पानी बहते हुए आ रहा है, वो भी तो मिलता है ना। हम खेत में क्या करते हैं, बहुत ज्यादा उपजाऊ बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा रासायनिक खादों का प्रयोग कर रहे हैं, तो उससे भी क्या होगा, जल प्रदूषित होगा। तो ये सब कारण है जल को प्रदूषित करने का। अगला पॉइंट है, खरपत नाशी एवं कीटनाशी आदि का उपयोग भी जल प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है, क्योंकि निश्चित रूप से ये भी क्या करते हैं, जल को प्रदूषित करते हैं। क्योंकि जल एक ऐसा पदार्थ है जो हर किसी को अपने में क्या कर लेता है, समाहित कर लेता है, तो इसीलिए इसकी जल्दी प्रदूषित होने की संभावना भी बहुत अधिक होती है। अगला देखेंगे, diseases related to water pollution. ऐसे कौन-कौन सी बीमारियां हैं जो वाटर पोल्यूशन या जल प्रदूषण के कारण होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आपका सवाल देखने को मिलता है और ये एक बढ़िया टॉपिक है। इस टॉपिक को हम अगली कक्षा में देखेंगे। पढ़ते रहें, पढ़ते रहें और नोट्स भी बनाते रहें, क्योंकि आपका एग्जाम कभी भी हो सकता है। लगभग एग्जाम आपका नजदीक आ चुका है, तो नोट्स प्रॉपर बनाइए और रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करिए। कल नए टॉपिक के साथ, आज के लिए इतना ही। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।